Hello friends, welcome to MyStudyTime. आज के इस वीडियो में हम Anne Frank the diary of a young girl ये जो टॉपिक है इसे डिस्कस करेंगे। तो ये जो टॉपिक है ये BEGE105 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो Anne Frank के बारे में डिस्कस करने से पहले हम डायरी किसे कहते हैं उसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। डायरी का डेफिनेशन यहाँ पर लिखा गया है, a diary like an autobiography और memoir belongs to autobiographical genre of writing. It is a literary form in which the writer maintains a regularly kept record of his or her own life and thoughts. तो डायरी में क्या होता है, ये ऑटोबायोग्राफी सेक्शन में आता है और मेमोयर, मेमोयर यानी खुद का जो स्मृति होता है उसे कहते हैं। तो ये ऑटोबायोग्राफिकल जेनर में आता है और इसमें क्या होता है, जो राइटर होता है वो रेगुलरली खुद का जो रिकॉर्ड है वो मेंटेन करता है। ठीक है, यहाँ पर हिज और हार कोई भी हो सकता है, मेल और फीमेल जो खुद के बारे में लिखता है, लिखता हो खुद का लाइफ एंड थॉट्स के बारे में, तो उसे हम डायरी राइटिंग कहेंगे। तो ये जो टॉपिक है Anne Frank, ये बहुत ही पावरफुल राइटिंग है। तो ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर टाइम के लिखा गया था। तो आइए चलते हैं, देखते हैं कि ये जो टॉपिक है इसमें क्या-क्या लिखा गया है। The name diary is derived from Latin word dies. जो डायरी वर्ड है वो डाइस से लिया गया है और डाइस का मीनिंग क्या है, day to day nature of writing, यानी कि हर दिन जो लिखते हैं उसका नेचर को ये दर्शाता है। ठीक है, डाइस जो कि लाटिन वर्ड है और उसी से डायरी वर्ड लिया गया है। ठीक है, in a diary to avoid the monotony of monologue the writer often use the phrase dear diary. तो डायरी जो लिखते हैं खुद के बारे में लिखते हैं, तो हमेशा मैं या फिर खुद के बारे में जो वर्ड है उसे ना यूज करके हम क्या लिखते हैं वहाँ पर डियर डायरी लिखते हैं। तो यहाँ पर जो Anne Frank ने लिखा है खुद की जगह वो क्या कहता है, किटी कहता है। जो डायरी की जगह वो किटी जो फ्रेज है उसे यूज किया गया है यहाँ पर। ठीक है, तो आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। Anne Frank का जो डायरी है वो क्यों इम्पोर्टेंट है इसके बारे में थोड़ा डिस्कस करने कर लेते हैं। Anne Frank's diary as a literary work, तो ये लिटरेचर के पर्सपेक्टिव से इसका क्या इंपॉर्टेंस है इसके बारे में भी थोड़ा डिस्कस कर लेना चाहिए। Anne Frank's diary is touching and beautifully written on war and its terrible impact on human life. तो ये जो लिखा गया है Anne Frank's Diary, यानी Anne Frank ने जो खुद के बारे में लिखा है उसके जरिए वो बहुत ही टचिंग एंड ब्यूटीफुल, वो बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से लिखा गया है और टचिंग है, क्योंकि Anne Frank को वो जो डायरी मिला था तेरह साल की उम्र में मिला था, तो वो जो भी उस डायरी में लिखा है उसमें लॉयल्टी है और वो ट्रुथफुलनेस को दर्शाता है। ठीक है, इसीलिए ये बहुत ही टचिंग है और ब्यूटीफुल है। और क्या क्या लिखा है, क्या इसका इम्पैक्ट है, इसका जो वार के बारे में लिखा गया है और वार का जो टेरिबल इम्पैक्ट लोगों पर पड़ा था, लोगों के लाइफ पर, उसके बारे में भी ये रिफ्लेक्ट करता है। ठीक है, नेक्स्ट लिखा गया है describe individual and personal experience. यहाँ पर हर एक डायरी में क्या होता है, पर्सनल एक्सपीरियंस होता है, उसके साथ साथ यहाँ पर पर्सनल एक्सपीरियंस है और उसके साथ साथ डिस्क्राइब द इमोशनल साइड। यहाँ पर जो वो लोग जो Anne Frank और उसका जो फैमिली है वो हाइड आउट में कैसे दो साल बिताते हैं, वो जो इमोशनल साइड है उसको भी ये दर्शाता है, ठीक है। It is written in first person point of view but describe और we can hear the voice of six million people affected by Holocaust, ठीक है। तो ये फर्स्ट पर्सन नैरेटिव में लिखा गया है, यानी एक पर्सन इस डायरी को लिख रहा है, लेकिन यहाँ पर हमें सिक्स मिलियन पीपल का वॉइस यहाँ पर सुनाई देता है। Holocaust क्या है आगे डिस्कस करेंगे। Holocaust में जो सिक्स मिलियन पीपल अफेक्टेड हुए थे, सिक्स मिलियन पीपल को मारा गया था, उन सभी पीपल का वॉइस हम इस डायरी के जरिए सुन सकते हैं, यानी कि ये डायरी इतना पावरफुल है। आगे लिखा गया है diary as a social, historical and literary document. इस डायरी को हम social, historical and literary document की तरह यूज कर सकते हैं। जो नेक्स्ट पॉइंट है, Anne Frank जो का जो विश था, I want to go on living even after my death, यानी कि वो डायरी के जरिए अभी भी हमारे बीच जिंदा है। ये Anne Frank का विश था, तो ये इस डायरी के जरिए सच हुआ है, ठीक है। तो आइए Anne Frank के लाइफ के बारे में डिस्कस करते हैं। Anne Frank का जो पूरा नाम था वो था एनेलिस मेरी Frank, जो कि एक ज्यूइश गर्ल थे, ठीक है। और उनका जन्म हुआ था ट्वेल्थ जून 1929, फ्रैंकफर्ट Germany में उनका जन्म हुआ था। और Anne Frank का जो मृत्यु हुआ था वो 1945, कुछ इंटरनेट में 1944 लिखा गया है, लेकिन उनका जन्म हुआ था नाइन, उनका जो मृत्यु हुआ था, देहांत हुआ था, वो था 1945 में हुआ था, ठीक है। उनके पिता ओटो Frank थे। ओटो Frank, इनका पूरा नाम था ओटो Heinrich Frank, ठीक है। और ये जो डायरी उनको मिला था, on her thirteenth birthday she received her first red check diary, ठीक है। उनका तेरहवीं जन्मदिन पर उन, उन्हें एक रेड चेक, चेक मार्क दिया गया, एक डायरी मिला था, और उसी डायरी के डायरी में वो अपना थॉट्स, उनका जो लाइफ का जो था वो सब लिखते थे उस डायरी में, ठीक है। She wrote event of her life from June fourteen, fourteen June nineteen forty two. ये 1942 से 1944 जो दो साल उन्होंने हाइड आउट, हाइड आउट में बिताया था, उन्हीं दो सालों के जो उनका इवेंट था लाइफ के बारे में, वो, वो सभी इस डायरी में लिखा गया था, ठीक है। याद रखिएगा 14 जून 1942 से फर्स्ट अगस्त 1944, इन ये दो साल का वक्त जो भी था, इसी वक्त का जो भी इवेंट हुआ था वो सारे के सारे इस डायरी में लिखा गया था। She spent 25 months with her family in a secret annex in Amsterdam to escape Nazi persecution, ठीक है।
उन्होंने उस हाइड आउट में 25 मंथ्स यानी दो साल एक महीना उस हाइड आउट में बिताया था, जिसे सीक्रेट एनेक्स से कहा जाता था। उनके एक सिस्टर थी, उनका नाम था Margot Frank. ठीक है, तो आइए चलते हैं हम Holocaust क्या है और इसका इम्पैक्ट कैसे पड़ा था उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। Holocaust Holocaust refers to the state-sponsored systematic killing of millions of Jewish people by Nazi Germany and its allies under the rule of Adolf Hitler during, during World War II, जो कि 1939 से 1945 के बीच में हुआ था। ठीक है, Holocaust क्या होता था? Systematic killing of state, state sponsor systematic killing, यानी एक स्टेट के निर्देश से, एक प्रदेश के निर्देश से जो सिस्टमेटिक किलिंग होता था उसे Holocaust कहा जाता था। और यहाँ पर मिलियंस ऑफ ज्यूइश पीपल को बेरहमी से हत्या कर दिया जाता था, वो भी नाजी Germany यानी हिटलर के आदेश से जो ज्यूइश पीपल को मार दिया गया था उसे Holocaust कहा जाता था। ठीक है, और ये 1939 से 1945 यानी सेकेंड वर्ल्ड war के बीच में हुआ था। और Holocaust के बारे में अगर जानना हो तो ये जो चार मूवी यहाँ पर लिखा गया है ये चारों के चारों आप देख सकते हैं, और ये चारों के चारों मैंने भी देखी है और ये बहुत ही अच्छा मूवी है, जैसे कि life is beautiful, the diary of Anne Frank, the pianist and Schindler's list. ठीक है, इन चारों मूवी को आप देख सकते हैं और बहुत ही बढ़िया मूवी है। ठीक है, the Nazis came to power in Germany in 1933। By the end of World War II, nearly 6 million Jewish had been killed by the Nazis. Germany में 1933 में नाजीस इलेक्शन जो पावर में आए थे वो इलेक्शन जीत गए थे। तो उसके बाद क्या हुआ, वर्ल्ड वार सेकेंड के बीच उन्होंने नियरली 6 मिलियन जीविश पीपल को हत्या कर दिया गया था उसी दौरान, और ये सब एडोल्फ हिटलर के आदेश से हुआ था। तो इसे Holocaust कहते हैं। अगर Holocaust के बारे में जानना है तो ये चारों के चारों मूवी बहुत ही बढ़िया मूवी है, ये आप देख सकते हैं। अब Anne Frank के जो बैकग्राउंड है उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। Anne Frank कैसे हाइड आउट में पहुंचे, कैसे सीक्रेट एनेक्से में उनका लाइफ कैसा चल रहा था, उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। In 1933 Hitler's Nazi party won the election and came to power in Germany. Anne Frank Germany Frankfurt में पैदा हुए थे और Germany में 1933 में क्या हुआ, हिटलर का जो नाजी पार्टी था वो इलेक्शन जीत गए थे और Germany के पावर में आ गए थे। ठीक है, Otto Frank moved with his family to Amsterdam, Netherlands and started business there. लेकिन क्या हुआ, in 1940 Germany invaded Netherlands and Jews began to persecuted into in there too. तो 1940 में क्या हो गया, Germany Netherlands पर भी इन्वेड यानी नेदरलैंड्स पर भी आगे और जीविश पीपुल को प्रोसिक्यूट यानी उन्हें उत्पीड़न करने लगे। तो अब क्या हो गया, when a notice summoning Margot to the Nazis office was issued, Otto Frank and his family decided to move into a hiding place behind the company's premises, which was called Secret Annexe.
ठीक है, तो इसे समझते हैं। जब नाजी पार्टी क्या कर रहे थे, जब बच्चे 16 ईयर के हो जाते थे उन्हें कैंप में भेज दिया जाता था और उन्हें काम करवाया जाता था, वो भी मुफ्त मुफ्त में। ठीक है, तो जब मार्गट को 16 ईयर हो गया था तो उनके नाम पर एक समनी समन आया था। ठीक है, मार्गट यानी कि Anne Frank के सिस्टर के नाम पर। तो इसे ऑटो Frank यानी Anne Frank के जो पिता थे वो डर गए और उन्होंने सोच लिया कि वो हाइड आउट में चले जाएंगे, यानी छुप कर किसी हाइडिंग प्लेस में चले जाएंगे। तो इसीलिए उन्होंने कंपनी का जो बैकग्राउंड पीछे का हिस्सा था उसके नीचे एक सीक्रेट सीक्रेट रूम था, तो वहाँ पर वो लोग चले गए जिसे कहा जाता था सीक्रेट एनेक्से। वहाँ पर रहने के लिए कुछ मिनिमम सामान था और और कुछ क्वार्टर्स थे वहाँ पर, तो उन्होंने वहाँ पर दो साल अपना बिताया था। ठीक है, On July 6, 1942 her family moved into the secret annexe. तो 1942 6 जुलाई को उन्होंने अपने फैमिली के सहित उस सीक्रेट एनेक्स में चले गए थे और वहाँ पर उन्होंने दो साल बिताया था। ठीक है, तो ये था बैकग्राउंड कि Anne Frank कैसे उस सीक्रेट एनेक्स में पहुँचे। तो अब देखेंगे हाइड आउट में क्या क्या हुआ था, कुछ डिस्कस कर लेंगे। तो ये वीडियो का पार्ट वन है, इसके बाद सेकंड पार्ट आएगा और सेकंड पार्ट में हम डिस्कस करेंगे कि Anne Frank का जो डायरी राइटिंग है उस उसको हम सीधा डिस्कस करेंगे। इस पार्ट में हम सिर्फ बेसिक को डिस्कस कर रहे हैं। The hide out. The hide out consisted of two small rooms with an adjoining toilet on the first level, a large and smaller room at the second level and an attic. तो इसके बारे में मूवी में बहुत अच्छे तरीके से डिस्क्राइब किया गया है। तो हाइड आउट में क्या था, दो स्मॉल रूम्स था और एडजॉइनिंग टॉयलेट था, यानी टॉयलेट अटैच था एट द फर्स्ट लेवल, यानी कि ये दो फ्लोर वाला था। फर्स्ट लेवल में ये सब था एंड सेकंड लेवल में क्या था, a large room and a small room, उसके साथ साथ एक एटिक था, यानी छत वाला जो कमरा होता है वो था। ठीक है, The door to the secret room was covered with a book shelf, यानी कि जो सीक्रेट एनेक्से को जो रास्ता था उसे एक बुक सेल्फ से बंद किया जाता था, यानी बाहर लोगों को पता ना चल सके, इसीलिए उसे एक बुक सेल्फ से क्या किया जाता था, कवर कर दिया जाता था। ठीक है, Another family consisting of Mr. and Mrs. Van Den, their 16 year old son Peter joining Anne's family of four. यानी कि कुछ दिनों के बाद Anne Frank के फैमिली वहाँ पर कुछ दिनों रह रहे थे। उसके बाद क्या हुआ, Mr and Mrs Van Den, इनका फैमिली जो था तीन लोगों का फैमिली था, Mr and Mrs Van Den, उसके साथ 16 ईयर ओल्ड सन पीटर, उन्होंने भी आके उस हाइड आउट में रहना चालू कर दिया। ठीक है, यानी कि वो लोग सात जन हो गए। ठीक है, Later a dentist called Albert Dussel was also given shelter, यानी कि उस हाइड आउट में टोटल आठ जन रह रहे थे।
In the beginning Anne speaks of her pleasure at having people to talk, talk to, but soon tension developed within the group. She continued to write with increasing hope and joy, never disheartened by the fear of isolation until the last entry of 1st August 1944. ठीक है, तो शुरुआत के दिनों में एना को वहाँ पर बहुत ही अच्छा लग रहा था क्योंकि बात करने के लिए लोग, बहुत सारे लोग मिल गए थे। लेकिन जैसे ही टाइम बीतता गया ग्रुप में क्या हुआ, टेंशन बढ़ता गया, क्योंकि वो दो साल तक उस हाइड आउट में बिताए थे और धीरे-धीरे उन्हें कभी खाने की जो कमी हो रहा था, यानी रहने की बहुत असुवि-, वहाँ पर मुश्किलें थी। ठीक है, इसीलिए धीरे-धीरे उस ग्रुप में टेंशन बढ़ता गया, लेकिन वो कभी ऐसा फील नहीं किया। She continued, continued to write with increasing hope and joy, never disheartened by fear of isolation until the last entry of first August 1944। यानी कि उसका जो लास्ट एंट्री फर्स्ट अगस्त 1944 में हुआ था, उस वक्त तक वो कभी भी अपने को खुद को अकेले महसूस नहीं किया था और वो होप एंड जॉय के साथ वो जो लास्ट एंट्री तक भी वो अपना डायरी लिखती गई थी। ठीक है, तो ये था वीडियो का पार्ट वन। आगे जो पार्ट आएगा उस पार्ट में हम Anne Frank का जो डायरी है उसे ही डिस्कस करेंगे। तो ये तो था बेसिक जो Anne Frank के बारे में दर्शाती है। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए and MyStudyTime YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you.